देवा।
ये कहानी मैंने शुरू की थी तो खत्म भी मैं ही करूंगा।
आज के इस वीडियो में बात करेंगे पैन इंडिया सुपरस्टार प्रभास की एक्शन पैक्ड फिल्म सलार के चार हफ्तों के टोटल वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में। वही इसके एक दिन पहले रिलीज हुई बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान के Dunki के भी टोटल कलेक्शन के बारे में। साथ ही साथ जानने वाले हैं इस हफ्ते रिलीज हुई सुपरस्टार Mahesh Babu की Guntur Kaaram, pan India film Hanuman और धनुष की Captain Miller के भी सात दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में। और आपको बताएंगे इन सभी फिल्मों ने दुनिया भर से कितने कितने करोड़ की कमाई की। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो, साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा कि इन सभी फिल्मों में आपके पसंद की फिल्म कौन सी है। सबसे पहले अगर बात करें तमिल फिल्म Captain Miller के बारे में, धनुष, शिवा राजकुमार और सुदीप किशन की फिल्म Captain Miller, जिस फिल्म को रिलीज किया गया था तमिल, कन्नड़ा, हिंदी तीन भाषाओं में, और फिल्म को सिनेमाघरों में आज एक हफ्ता यानी कि सात दिन कंप्लीट हो चुके हैं। लगभग पचास करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने पहले हफ्ते में दुनिया भर से काफी शानदार कमाई की और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑलरेडी हिट का टैग भी हासिल कर चुकी है। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें Captain Miller के अब तक के टोटल कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों इस फिल्म ने शुरुआती पांच दिनों के अंदर इंडिया नेट कलेक्शन 35 करोड़ तिरयालीस लाख रुपए का किया था। वही छठे दिन फिल्म का कलेक्शन तीन करोड़ पंचानवे लाख रुपए रहा। आज फिल्म को जो ऑक्यूपेंसी मिली है वो कल के मुकाबले फिर से थोड़ी डाउन हो चुकी है और यहां पर Captain Miller फिल्म अपने सातवें दिन इंडिया नेट कलेक्शन कर रही है तीन करोड़ पचास लाख रुपए। और इसी के साथ Captain Miller फिल्म का शुरुआती सात दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन हो चुका है बयालीस करोड़ अट्ठासी लाख रुपए। वही इंडिया ग्रोस कलेक्शन इक्यावन करोड़ ग्यारह लाख रुपए। फिल्म ने ओवरसीज मार्केट से तेरह करोड़ इकहत्तर लाख रुपए की टोटल कमाई कर ली है। और इसी के साथ Captain Miller का सात दिनों का world wide box office collection चौसठ करोड़ बयासी लाख रुपए का हो चुका है। बता दें दोस्तों, फिल्म बॉक्स ऑफिस पर क्लीन हिट हो चुकी है। वही अब अगर बात करें बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान की कॉमेडी ड्रामा फिल्म Dunki के बारे में, जिस फिल्म को डायरेक्ट किया था इंडियन सिनेमा के one of the finest director Rajkumar Hirani ने। इस फिल्म में शाहरुख खान के साथ में हमें देखने को मिले थे विक्की कौशल और तापसी पन्नू। बताना चाहूंगा दोस्तों, इस फिल्म को सिनेमा घरों में अब कंप्लीट हो चुके हैं चार हफ्ते। अब ये फिल्म शाहरुख खान के करियर की पिछले साल रिलीज होने वाली तीसरी फिल्म थी जवान और पठान के बाद में, लेकिन जवान और पठान एक मासी एक्शन फिल्में थी, वही दूसरी तरफ Dunki एक कॉमेडी फिल्म थी। हालांकि यहां पर Dunki का जो बजट है वो सिर्फ 120 करोड़ रुपए था। लेकिन बात करें फिल्म के अब तक के टोटल कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि यहां पर Dunki फिल्म को सिर्फ हिंदी में रिलीज किया गया था और इस फिल्म के सामने प्रभास की सलार का एक बड़ा कंपटीशन था, उसके बावजूद भी इस फिल्म ने चार हफ्तों में अच्छी खासी कमाई की है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि Dunki फिल्म अभी तक ऑल इंडिया नेट कलेक्शन दो तैंतीस करोड़ सत्ताईस लाख रुपए का कर चुकी है। तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन हो चुका है दो सौ अठहत्तर करोड़ रुपए। फिल्म ने ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से एक सौ बयानवे करोड़ टोटल कमाए हैं। और इसी के साथ दोस्तों Dunki का जो world wide total box office collection है वो हो चुका है चार सौ सत्तर करोड़ रुपए। जी हाँ दोस्तों, फिल्म दुनिया भर में चार सौ सत्तर करोड़ की कमाई करके बॉक्स ऑफिस पर क्लीन हिट हो चुकी है। लेकिन अब अगर बात करें इसी हफ्ते रिलीज हुई तेलुगु सिनेमा के one of the biggest budget की फिल्म जिसका नाम है Guntur Kaaram. Trivikram Shrinivas के डायरेक्शन में बनी तेलुगु फिल्म Guntur Kaaram जो कि एक एक्शन ड्रामा मूवी है और इस फिल्म में हमें देखने को मिले थे सुपरस्टार Mahesh Babu, Shri Leela और प्रकाश राज। इस फिल्म को सिनेमाघरों में आज सात दिन यानी कि एक हफ्ता कंप्लीट हो चुका है। फिल्म ने पहले दिन तो दो हज़ार चौबीस की सबसे बड़ी ओपनिंग ली थी, उसके बाद फिल्म ने चार पांच दिनों की छुट्टियों के मौके पर अच्छी खासी कमाई की। हालांकि वीकडेज के बाद भी फिल्म के जो कलेक्शन है वो काफी बढ़िया रहे, लेकिन इस वक्त Guntur Kaaram के जो कलेक्शन है वो काफी ज्यादा डाउन हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें Guntur Kaaram के सात दिनों के डिटेल कलेक्शन के बारे में, Guntur Kaaram फिल्म ने शुरुआती पांच दिनों के अंदर ऑल इंडिया नेट कलेक्शन एक सौ बाईस करोड़ तीस लाख रुपए का किया था।
तो
वहीं छठे दिन फिल्म का कलेक्शन था सात करोड़ अट्ठाईस लाख रुपए। बताना चाहूंगा दोस्तों, यहां पर Guntur Kaaram फिल्म आज यानी कि अपने सातवें दिन जो मॉर्निंग शोज में ऑक्यूपेंसी ले पाई वो कल के मुकाबले फिर से कम हो चुकी थी। और यहां पर Guntur Kaaram फिल्म अपने सातवें दिन इंडिया नेट कलेक्शन छह करोड़ पचास लाख रुपए का कर रही है। और इसी के साथ इस फिल्म का शुरुआती सात दिनों में ऑल इंडिया नेट कलेक्शन हो चुका है एक सौ छत्तीस करोड़ आठ लाख रुपए। तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन एक सौ बासठ करोड़ बीस लाख रुपए। फिल्म ने ओवरसीज मार्केट से अड़तालीस करोड़ पचपन लाख रुपए की कमाई की है। और इसी के साथ Guntur Kaaram का सात दिनों का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन दो सौ दस करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए का हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म दुनिया भर में दो सौ दस करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए की कमाई पहले हफ्ते में कर चुकी है। अब देखते हैं कि दूसरे हफ्ते में फिल्म के कलेक्शन और कितने आते हैं। वही बात करें इसी हफ्ते रिलीज हुई एक और तेलुगु फिल्म हनुमान के बारे में।
हैं।
प्रशांत वर्मा के डायरेक्शन में बनी सुपर हीरो फिल्म हनुमान, जिस फिल्म में हमें देखने को मिले थे तेजा सज्जा। कहने को तो ये एक तेलुगु फिल्म है, लेकिन इस फिल्म को पेन इंडिया रिलीज किया था। जी हाँ दोस्तों, ये फिल्म हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ा पांच भाषाओं में रिलीज की गई थी। फिल्म को पब्लिक की तरफ से काफी सुपर पॉजिटिव रिव्यूज मिले, जिसी के चलते दोस्तों इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर सभी भाषाओं में शानदार कमाई की। हालांकि फिल्म का हिंदी मार्केट में जीरो प्रमोशन किया गया था और फिल्म में कोई बड़ा सुपरस्टार नहीं था, उसके बावजूद भी इस फिल्म ने हिंदी मार्केट से तगड़ी कमाई की। साथ ही साथ तेलुगु स्टेट में तो ये फिल्म अब Mahesh Babu की Guntur Kaaram से भी दिन पे दिन ज्यादा कमाई करती जा रही है।
जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें यहाँ पर हनुमान के सात दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में, तो हनुमान फिल्म ने शुरुआती पाँच दिनों में ऑल इंडिया नेट कलेक्शन अड़सठ करोड़ छियानवे लाख रुपए का किया था।
तो दोस्त
वही छठे दिन फिल्म का इंडिया नेट कलेक्शन ग्यारह करोड़ अट्ठावन लाख रुपए का रहा। बता दो दोस्तों, फिल्म को आज यानी कि अपने सातवें दिन भी काफी शानदार ऑक्यूपेंसी मिली है और कल के मुकाबले इस फिल्म की ऑक्यूपेंसी सिर्फ हल्की सी ड्रॉप हुई है। यानी कि दोस्तों हनुमान फिल्म अपने सातवें दिन इंडिया नेट कलेक्शन कर रही है ग्यारह करोड़ पच्चीस लाख रुपए और इसी के साथ हनुमान फिल्म का शुरुआती सात दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन हो चुका है इक्यानवे करोड़ उन्नासी लाख रुपए। वही इंडिया ग्रोस कलेक्शन एक सौ नौ करोड़ इकतालीस लाख रुपए। फिल्म ने ओवरसीज मार्केट से बयालीस करोड़ सत्तावन लाख रुपए की टोटल कमाई की है। यानी कि दोस्तों हनुमान फिल्म का जो सात दिनों का वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन है वो हो चुका है एक सौ इक्यावन करोड़ अंठानवे लाख रुपए का। जी हाँ दोस्तों, फिल्म दुनिया भर में डेढ़ सौ करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई पहले हफ्ते में ही कर चुकी है। अब आपको बता दूं दोस्तों, इस फिल्म का बजट पचास पचपन करोड़ रुपए के आसपास का है और फिल्म पहले हफ्ते में अपने बजट से तीन गुना ज्यादा कमाई कर चुकी है। यानी कि दोस्तों हनुमान फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑलरेडी ब्लॉकबस्टर का टैग हासिल कर गई है। वहीं पे अब अगर बात करी जाए पिछले साल की one of the biggest action film Salaar के बारे में, प्रशांत नील के डायरेक्शन में बनी एक्शन पैक्ड फिल्म सलार, जिस फिल्म में हमें देखने को मिले थे pan India superstar Prabhas, Prithviraj Sukumaran, Jagapathi Babu और श्रुति हासन। बाईस दिसंबर को रिलीज हुई इस फिल्म को सिनेमाघरों में फाइनली आज चार हफ्ते कंप्लीट हो चुके हैं। इस फिल्म को हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ा पांच भाषाओं में रिलीज किया था और सलार जिस दिन रिलीज हुई थी उसके एक दिन पहले ही बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान की फिल्म Dunki को भी रिलीज कर दिया गया था, जिसके चलते सलार फिल्म को साउथ इंडिया में तो अच्छी खासी स्क्रीन मिल गई थी, लेकिन हिंदी मार्केट में सलार को काफ़ी कम स्क्रीन मिली थी। लेकिन दोस्तों Dunki जैसे एक बड़ी फिल्म का कंपटीशन होने के बावजूद भी प्रभास की सलार ने बॉक्स ऑफिस पर डट कर कमाई की और कहीं ना कहीं शाहरुख खान की फिल्म Dunki को प्रभास की सलार ने बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से हरा दिया। जी हाँ दोस्तों, अगर यहाँ पर बात की जाए सलार फिल्म के अब तक के सभी भाषाओं के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों सलार फिल्म का जो अब तक का ऑल इंडिया नेट कलेक्शन है पांचों भाषाओं से वो चार सौ बयासी करोड़ तेरह लाख रुपए का हो चुका है।
में।
वही इंडिया ग्रोस कलेक्शन पाँच सौ पिचहत्तर करोड़ रुपए। फिल्म ने ओवरसीज मार्केट से टोटल कमाई एक सौ तिरपन करोड़ की की है। यानी कि दोस्तों सलार फिल्म का जो world wide box office collection है वो सात सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म दुनिया भर से सात सौ अट्ठाईस करोड़ की कमाई करके बॉक्स ऑफिस पर सुपर डुपर हिट हो चुकी है। तो दोस्तों ये था इन सभी फिल्मों का अब तक का टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन। इसमें से आपके पसंद की फिल्म कौन सी है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और daily box office collection videos देखने के लिए आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, जब तक के लिए ख्याल रखें अपना और अपने माता-पिता का। जय हिंद, वंदे मातरम।